नमस्कार जी सभी को, raj bora का राज खजाना में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम पूरा ब्लॉग बना रहे हैं जो मॉर्निंग का हमने ब्रेकफास्ट लंच बना रखा दोस्तों। आपको ले चलते हैं सीधे raj bora khazana और चलते हैं हमारे किचन की तरफ दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं हमारे रेसिपियों की ओर। आपको ले चलते हैं सीधे raj bora के किचन में दोस्तों। देख सकते हो ये हाईवे का नज़ारा है, आपको दिखा देते हैं पूरा जो हाईवे है आज। और ये हमारा चूल्हा रहा दोस्तों, देख सकते हो आग जला दी है हमने और आपको एक सुंदर सा नज़ारा और जायका दिखा देते हैं। और ये देखिए हमारा किचन और अंदर का सेटअप दिखा रहे हैं दोस्तों आपको। देखिए शिवा भोजनालय चंपावत raj bora khazana आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता है दोस्तों। ये देखिए सुबह मॉर्निंग का छः बजा है और हम आ चुके हैं। और ये देखिए हमारे परोठे भी तैयार हो रहे गर्मा गर्म चाय के साथ और चने की सब्जी के साथ। जायका बहुत तगड़ा रहेगा दोस्तों। पूरा रेसिपी पूरा ब्लॉग जो आज हम बना रहे ब्रेकफास्ट लंच और साथ में आपके लिए पूरा पैकेज लाए, परोठा पैकेज लंच पैकेज देख सकते हो। ये सबसे पहले हमारे अंडे बॉयल हो चुके हैं, देख सकते हो पूरा फुल रेसिपी फुल वर्जन है, पूरा स्टेप है। और उसके बाद आपको दिखाएंगे चावल चढ़ाएंगे दोस्तों, चावल भी बनाएंगे और चने बॉईल करेंगे, उसके बाद तड़का लगाएंगे आलू के गुटके के साथ। और देख सकते हो परोठे हमारे तैयार हो गए हैं और साथ में चाय भी बन चुकी है दोस्तों। देख सकते हो बिल्कुल शानदार सा नज़ारा है मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट। और ये देखिए आपको हम किचन ले चलते हैं जहाँ चूल्हा हमारा जल चुका है, भट्टी है दोस्तों, लकड़ी जलाई गई है स्लो फायर में, आग में चावल भी बनेंगे, दाल भी बनेगा और उसके बाद सब्जी भी बनेगी, साथ में अंडे बॉयल हो चुके हैं दोस्तों। ये देखिए पूरा नज़ारा दिखा देते शिवा भोजनालय का। और ये देखिए हमारा नेशनल हाईवे से बहुत नज़दीक है, आप लोग ऑनलाइन चेक कर सकते हो और या फेसबुक व्हाट्सअप इंस्टाग्राम में आप चेक कर सकते हो दोस्तों। और यूट्यूब में हमारा चैनल चेक कर सकते हो, raj bora khazana, raj bora two three nine zero आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं। हमारी शानदार रेसिपी जानदार टेस्ट के साथ आपके लिए हाजिर हुए दोस्तों। और ऑनलाइन आप कॉल कर सकते हो, बुकिंग कर सकते हो, वेज नॉन वेज या बर्थडे पार्टी हो या कुछ भी खाना बनाना तो आप कॉल कर सकते हो raj bora. अब देखिए उजाला भी हो चुका है, ये देखिए दिल्ली वाली बस पहुंच चुकी है, दिल्ली टू लोहाघाट डिपो देख सकते हो। शानदार सा एनएच हाईवे का नज़ारा है दोस्तों, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, दिल्ली से भी आ सकते हो आप, इंजॉय कर सकते हो। और ये देखिए पूरा काउंटर को अच्छे से पुताई भी कर रखी है। और देख लो ये हमारा किचन रहा, रसोई रही दोस्तों। और चावल पक रखा है, चावल को छानेंगे। और ये रहे हमारे चने, काले वाले चने एक किलो पूरे बनाएंगे दोस्तों, देख सकते हो। शानदार रेसिपी, जानदार टेस्ट, हम आपके लिए ऑथेंटिक रेसिपी ऐसे ही लाते रहेंगे। आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को फैमिली में शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ब्लॉग्स कैसा लगा और किस तरह हमारी रेसिपी रही और किस तरह का स्वाद है दोस्तों, एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो like, share, subscribe और बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि जो हमारे आने वाली रेसिपी, अगली रेसिपी आप तक पहुँच सके दोस्तों। देख सकते हो जानदार रेसिपी, शानदार टेस्ट है, बिल्कुल लाजवाब। देख सकते हो चावल हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसमें ढक्कन लगा के दम लगा देंगे। और उसके बाद देख सकते हो हम आलू छील लेते हैं, आलू के गुटके बनाएंगे। Raj bora kitchen में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। पूरा एंजॉय करेंगे। मॉर्निंग व्यूज है, मॉर्निंग के समय बहुत ही ठंड है चंपावत में दोस्तों। यहाँ का जो सुंदर नगरी है और सुंदर वातावरण है और ठंड बहुत ज़्यादा है, तो पूरे जैकेट वैकेट पहन के हमने देखे बिल्कुल एकदम पैक हो रखे हैं और आपको दिखा देते हैं। और आलू के गुटके बनाए जाएंगे, देख सकते हो बिल्कुल गाना गाते हुए बनाएंगे और स्वाद में बेमिसाल, टेस्ट में जायका और दमदार टेस्ट के साथ हम आपके लिए लाए हैं और लाते रहेंगे। देख सकते हो आपको ले चलते सीधे kitchen में। ये देखिए हमारे चने भी बॉयल हो चुके हैं, सीटी आ चुकी है और उसके साथ हमारा तड़का रहेगा दोस्तों दोनों में, दाल में भी तड़का लगाएंगे और चने में भी, और साथ में आलू के गुटके बनाएंगे। देख सकते हो चावल हमारे तैयार हो चुके हैं और सारे बर्तनों की पुताई भी कर ली है हमने, देख सकते हो। और ये देखिए हमारे आलू के गुटके तैयार हो चुके, काट दिए हैं। साथ में देख सकते हो तड़का मारेंगे। सबसे पहले ऑयल डालेंगे, सरसों वाला प्योर सरसों का ऑयल डालेंगे। उसके बाद उसको अच्छे से गर्म होने देंगे, हीट होने देंगे। उसमें धनिया और जीरे का शानदार तड़का लगाएंगे दोस्तों। देख सकते हो तेल हमने डाल दिया, सौ एम एल डालना, ज़्यादा नहीं डालना, लेस ऑयली खाना बनेगा प्योर। देख सकते हो लेस मसालों से। और देख सकते हो प्योर मसाले रहेंगे, पहाड़ी मसाले ऑथेंटिक, धनिया पहाड़ी रहेगा। देख सकते हो धनिया और जीरा डालेंगे सारा। उसके बाद इसको अच्छे से ब्राउनेस होने देंगे। देख सकते हो शानदार रेसिपी है और जानदार इसका टेस्ट है दोस्तों। ये देखिए अब प्याज डाल दिया, प्याज को अच्छे से ब्राउन करना है और उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे दोस्तों। ये देखिए प्याज ब्राउन हो चुका, अब टमाटर डालना। उसके बाद हल्दी, मिर्ची, धनिया, जीरा पाउडर और साथ में नमक आप टेस्ट के अनुसार डालें, आप जिस हिसाब से नमक खाते हैं उस हिसाब से डालें दोस्तों। ये देख सकते हो पूरा रेसिपी, पूरा ब्लॉग हमने तैयार करना है और आपको दिखाना है कि किस तरह हमने रेसिपियां तैयार की है। और आप ज़रूर एक बार हमारे इस अनोखे तरीके को ट्राई ज़रूर करिएगा। होममेड रेसिपी है, ढाबा स्टाइल है, बिल्कुल चूल्हे में बनेगा। देख सकते हैं आलू में तड़का लग चुका है और उसके बाद आलू जीरे में ऊपर से हरे मिर्ची और धनिया से गार्निशिंग करेंगे दोस्तों। देख सकते हो पहले तो अच्छे से इसको लपेट लें मसालों में ताकि जो नमक मिर्च मसाला है अच्छे से आलू में चिपक जाए। उसके बाद हरा धनिया और साथ में हरी मिर्ची जो बारीक काट रखे उससे गार्निशिंग होगी, तब जाके हमारे आलू जीरा तड़के वाले में बिल्कुल शानदार जायका और शानदार फ्लेवर आएगा दोस्तों। देख सकते हो ये देखिए आहा क्या टेस्ट आएगा, बहुत ही बेमिसाल आलू के गुटके हमारे तैयार हो चुके हैं। और उसके बाद देख सकते हो एकदम अनोखी रेसिपी है और ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिए घर में एक बार। होममेड रेसिपी है, देख सकते हो बिल्कुल ढाबा स्टाइल। अब हम चने में तड़का मारेंगे दोस्तों। देख सकते हो चने हमारे बॉयल हो चुके हैं।
जो मसाला हमने बनाया था चॉप मसाला, ये देखिए आधा मसाला इसमें डालेंगे और जो आधा मसाला हमने दाल बॉईल कर रखे, दाल तड़का बनाएंगे। दाल येलो तड़का, अंग अंग भड़का और दाल दाल तड़का, देख सकते हो। ये देखिए हमारे चने बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इसमें चने को थोड़ा मिक्स वेल करके डालेंगे और ये देखिए दाल हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इसी के साथ raj bora का प्यार भरा नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।